Hello everyone, welcome to first study point. दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे एग्जाम ओरिएंटेड मैथ के क्वेश्चन। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। साठ लीटर मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन अनुपात सात है। दो अनुपात पाँच का अनुपात बनाने के लिए कितना पानी मिलाना पड़ेगा? इसको दो तरीका से बनाएंगे। पहला तरीका देख लेते हैं, कितना कितना दिया गया है, मिल्क और वाटर। मिल्क और वाटर कितना दिया गया है, थ्री इस टू सेवन। कितना हो जा रहा है ये, टू इस टू फाइव। तो हो रहा है, यहाँ पानी मिलाया जा रहा है तो मिल्क तो सेम रहना चाहिए, इसलिए यहाँ से इसको दोनों को बराबर करेंगे, इसको थ्री से, इसको टू से, तो इधर भी टू से और यहाँ भी थ्री से, तो यहाँ कितना आ गया सिक्स, और ये कितना आ गया फोर्टीन, इधर कितना आ गया सिक्स और इधर कितना आ गया पंद्रह। ये दोनों को जोड़ेंगे कितना आ गया बीस, और दिया कितना गया है साठ, इससे कितना गुना ज़्यादा है तीन गुना ज़्यादा, और यहाँ एक लीटर मिलाया जा रहा है लेकिन यहाँ पे तीन गुना ज़्यादा है, इसलिए ये भी तीन गुना ज़्यादा हो जाएगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा तीन। इसको दूसरा तरीका से भी देख लेते हैं बना के। चलिए नेक्स्ट इसका दूसरा तरीका देखते हैं कैसे बनेगा। मिल्क और वाटर दिया गया है, ठीक है, तीन अनुपात सात दिया गया है, और इसमें बोला जा रहा है कि पानी मिलाने के बाद, हाँ चलिए, तो यहाँ पे पानी मिलाएंगे तो यहाँ कितना आ गया दस, और दस बराबर कितना दिया गया साठ, तो एक अनु एक बराबर कितना आ गया सिक्स, तो इसमें इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया ये सिक्स से ये भी सिक्स गुना, तो ये अठारह, और ये भी सिक्स गुना, तो कितना आ गया फोर्टी टू, और प्लस यहाँ एक्स मान लेते हैं कि कितना पानी मिलाया जा रहा है, और ये कितना हो रहा है दो अनुपात पाँच में हो रहा है, तो इससे कितना गुना ज़्यादा है तो नौ गुना ज़्यादा। उसी प्रकार ये भी नौ गुना ज़्यादा, कितना आ गया पैंतालीस, तो यहाँ देखिए बयालीस से पैंतालीस कितना आ रहा है, तो यहाँ तीन, तो यही हमारा तीन। जो तरीका आप लोग को अच्छा लगे उससे बना सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question number two. Question number two में क्या दिया गया है, मोहन और सोहन की उम्र का अनुपात क्रमशः आठ अनुपात सात है। बीस वर्षों के बाद उनकी उम्रों का अनुपात तेरह अनुपात बारह होगा। उनकी उम्रों के बीच का अंतर ज्ञात करें। तो ठीक है, आठ अनुपात सात दिया गया है, हो रहा है कितना तेरह अनुपात बारह, और दोनों तरफ सेम अंतर है तो सेम अंतर है, लेकिन कितना दिया गया है बीस, इससे कितना गुना ज़्यादा है तो चार गुना ज़्यादा। उसी प्रकार ये सात भी चार गुना ज़्यादा हो जाएगा तो ये कितना आ गया अट्ठाईस, और ये भी चार गुना ज़्यादा हो जाएगा तो बत्तीस। पूछा जा रहा है अंतर, तो बत्तीस में अट्ठाईस घटा लेंगे, दोनों का अंतर आ जाएगा, तो कितना हमारा आंसर आ गया चार, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। यदि किसी वस्तु को पाँच प्रतिशत हानि की अपेक्षा पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो विक्रेता चार सौ अधिक मिलते हैं, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? तो हंड्रेड मानेंगे, पाँच प्रतिशत हानि हो रहा है तो पंचानवे, और इधर पंद्रह प्रतिशत लाभ हो रहा है तो एक सौ पंद्रह हो जाएगा। और यहाँ पे कितना का आ रहा है, बीस का, तो बीस बराबर कितना दिया गया है, चार सौ, तो एक बराबर कितना आ गया, बीस, एक प्रतिशत बराबर। तो हंड्रेड प्रतिशत निकालने के लिए इधर से डबल जीरो लगाएं तो यहाँ बीस में भी डबल जीरो लगा देंगे तो वही हमारा आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला देखते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। तो चलिए देखते हैं इस ये क्वेश्चन कैसे बनेगा। ए तथा बी के मासिक वेतनों का अनुपात आठ अनुपात नौ है। अगर प्रत्येक को चार हज़ार वेतन में वृद्धि मिलती है तो ए तथा बी के नए मासिक वेतन का अनुपात दस अनुपात ग्यारह हो जाता है। ए का नया मासिक वेतन क्या होगा? तो इसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, चलिए देखते हैं। ए और बी का अनुपात दिया गया है कितना, आठ अनुपात नौ, और ये कितना हो रहा है, दस अनुपात ग्यारह। दोनों तरफ अंतर सेम है तो सेम है। इसका कितना दिया गया है तो चार हज़ार, तो इससे कितना गुना ज़्यादा है, तो दो हज़ार गुना ज़्यादा है। तो ये भी हमारा ए का नया मासिक वेतन, तो ये भी हमारा दो हज़ार गुना ज़्यादा हो जाएगा, तो टू ट्रिपल जीरो एक जीरो वन इधर का आ जाएगा, तो हमारा आंसर आ गया ऑप्शन नंबर ए। चलिए आज के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू सो मच.